Good evening to all of you. इस वीडियो में बात करेंगे इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी होने वाले एक और मैच की। तो अभी तक जितने भी मैचेज हमने कवर किए सभी में हमने विनिंग की है इंटरनेशनल लीग में। इस मैच की अगर मैं बात करूँ, आपको देखने को मिलेगा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में, जहां इस सीजन दो मैच हुए हैं और दोनों ही मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। लास्ट मैच जो हुआ था वो तो वन साइडेड बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता था। सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, आपको बस करना क्या है, वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना है, एक एक बातों को ध्यान से सुनना है, समझना है और सीखना है, क्योंकि मैं हमेशा एक ही बात पर फोकस करता हूँ कि सीखते रहिए, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। दोनों टीम के अभी तक के सफ़र की बात करें, दुबई कैपिटल ने तीन में से दो मैच जीता है, एक हारा है। Gulf Giants की अगर मैं बात करूँ, जो कि लास्ट सीजन की विनर टीम है, डिफेंडिंग चैंपियन है और ये सेकंड सीजन ही हो रहा है, तीन में से एक मैच इन्होंने जीता है और दो हारा है, तो ख़राब परफॉर्मेंस है इस बार। अब जो शारजाह में मैचेज हुए हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। इस सीजन दो मैच हुए हैं। एक मैच हुआ है कल की डेट में, एक सौ अस्सी बनाया था एम आई एमिरेट्स की टीम ने, और यहाँ पे दूसरी टीम मात्र 74 पे ही ऑल आउट हो गई। एक सीरीज का पहला मैच हुआ था शारजाह में, जहाँ 198 बना था, और दूसरी टीम वही थी जो कि पिछले मैच में 74 पे ऑल आउट हो गई, कल वाले में 167 ही बना पाई। तो आपने देखा कि पहली इनिंग में बड़े बड़े स्कोर यहाँ पे बन रहे हैं। पिच यहाँ की स्लो हो गई है पहले से, बाउंड्री लेकिन यहाँ की काफ़ी स्मॉल होती है, इसलिए शारजाह में अच्छे रन बनते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को एडवांटेज रहेगा। टोटल ऑल ओवर अगर आपको स्टैट्स देखना है, 151 का एवरेज स्कोर है इंटरनेशनल मैच में, 215 हाईएस्ट है, 18 बार 150 के कम गया है, यानी यहाँ पे ज़्यादातर लो स्कोरिंग गेम्स हुए हैं। इसके बाद डोमेस्टिक की अगर मैं बात करूँ, 74 मैचेज हुए हैं, जिसमें 156 हाईएस्ट है, 156 का एवरेज है और 241 हाईएस्ट है। 36 बार यहाँ पे 150 के नीचे गया है और मात्र 12 बार 190 प्लस गया है, तो हाई स्कोरिंग गेम कम हुए हैं। Gulf Giants ये वाला जो मैंने आपको दिखाया सीरीज का पहला मैच है, पेसर्स ने विकेट लिए ज़्यादा, स्पिनर ने कम लिए। वैसे यहाँ पे पेसर स्पिनर दोनों को ही विकेट्स मिलते हैं, यहाँ देख सकते हो कहीं कहीं पे देखोगे केवल पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट्स मिले हैं। 151 बना चेस हो गया, 107 बना चेस हो गया, 148 बना चेस नहीं हो पाया। तो इस पिच पे कभी बहुत ज़्यादा रन बनते हैं, कभी लो स्कोरिंग गेम होते हैं, कभी लो स्कोरिंग गेम भी चेस नहीं हो पाते और कभी हाई स्कोरिंग गेम भी चेस हो जाते हैं, यानी बहुत ही मिला जुला यहाँ पे आपको रिजल्ट देखने को मिलता है। उस्मान खान का इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन उस्मान खान जो डोमेस्टिक मैचेज खेलते हैं उसमें अच्छा रिकॉर्ड है। इस तरीके के मैचेज जो कि बड़ा टूर्नामेंट है उसमें इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। सिकंदर रजा ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इस सीरीज में भी अच्छा किया है इन्होंने, रिसेंट फॉर्म अच्छी है बैटिंग बॉलिंग दोनों से। सौरभ की बात करें, अभी तक मौका नहीं मिला है, तीन मैच में आठ विकेट ले चुके हैं, रिसेंट फॉर्म अच्छी है। Jamie Overton Big Bash League में शानदार परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, यहाँ भी अच्छा इन्होंने एक मैच में किया था, रिसेंट फॉर्म अच्छी है। प्लेयर्स बैटल आप देख लें। हेड टू हेड मैच की बात करते हैं, जो लास्ट मैच दोनों के बीच में हुआ था उसमें Gulf Giants ने वन साइडेड हराया था दुबई की टीम को। ये पिछले सीजन का मैच है। 76 बनाया था जेम्स विंस ने, 37 बनाया था हैथमायर ने, क्रिस लिन ने अच्छा किया था, जॉर्डन ग्लीसन वगैरह ने अच्छा किया था। यहाँ से अकीफ राजा ने विकेट लिया था, दसुन सनाका ने बैटिंग की थी। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देख सकते हो ये 182 बनाया दुबई ने, Gulf Giants ने यहाँ भी चेस कर लिया। तो Gulf Giants तो पिछले साल की विनर टीम थी, इसीलिए अच्छा परफॉर्मेंस था। इस साल ऐसा परफॉर्मेंस नहीं है। रोवन पॉवेल, सिकंदर रजा, मुजीब, यहाँ से जेम्स विंस, इरेस्मस, रेयान अहमद ने बैटिंग बॉलिंग से परफॉर्मेंस किया और ग्लीसन। तो कुछ कॉमन नाम है, ग्लीसन वगैरह कॉमन नाम है जो कि आपको दिख रहा है। इसके अलावा जेम्स विंस आपको कॉमन नाम दिख रहा है, दोनों में बड़ी इनिंग आई है 76 और 83। और इसके अलावा ग्लीसन का कॉमन नाम दिख रहा है, दोनों में आपको दो दो विकेट देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से इतने कॉमन नाम है। मुजीब का भी दोनों जगह नाम है। आगे चलते हैं, प्लेइंग 11 देख लेते हैं। जेम्स विंस अच्छी फॉर्म में, लास्ट मैच में फ्लॉप थे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जेमी स्मिथ की बात करें, एक मैच इन्होंने अच्छा किया है, बाकी में फ्लॉप रहे हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में अवेलेबल है, as a differential pick try कर सकते हो। पहले बैटिंग में यहाँ पे अच्छा स्कोर बना सकते हैं। क्रिस लिन इंपॉर्टेंट है। जॉर्डन कॉक्स ने भी लास्ट मैच में अच्छा किया था, अच्छे प्लेयर है। अगर आपको लगता है टॉप ऑर्डर कोलैप्स होगा तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। हैथमायर लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। उस्मान खान की बैटिंग काफ़ी नीचे आती है। जॉर्डन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे। डोमिनिक ड्रैक्स भी अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं, 4 ओवर लगातार मिल रहा है, विकेट मिल रहा है इनको। मुजीब लास्ट मैच में फ्लॉप थे, लगातार वैसे फ्लॉप ही हो रहे हैं, 3-4 मैच अगर आप देखोगे। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। अयान अफजल खान लोकल प्लेयर है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। मुजराबानी अच्छा खेल सकते हैं, लास्ट मैच इन्होंने खेला था, इन्होंने कुछ भी नहीं किया था लास्ट मैच में। इसके बाद आगे चलते हैं, बेंच पे कुछ प्लेयर अगर ग्लीसन वगैरह खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। जैमी ओवरटन अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। रेयान अहमद का भी अच्छा रिकॉर्ड है। दुबई की बात करें, गुरबाज आपके लिए मस्ट पिक है। वार्नर लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, जो यहाँ पे 20 रन बनाया था वो भी काफ़ी स्लो इन्होंने बनाया था, अच्छी फॉर्म में नहीं है। उसके पहले भी आप देखोगे बीबीएल में भी कुछ खास किया नहीं था, यहाँ जो 37 बनाया था बीबीएल में बहुत स्लो बनाया था। Jay Fraser as a impact player आ रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में। सैम बिलिंग्स अपने लाइफ की सबसे अच्छी फॉर्म में लगातार 2 हाफ सेंचुरी लगा रहे हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में गुरबाज और बिलिंग्स दो इंपॉर्टेंट है। बाकी वार्नर फॉर्म में नहीं है, लेकिन बड़े प्लेयर आप देख सकते हो कैसी कैसी इनिंग खेलते हैं ये। एंड जे फ्रेसर के बारे में मैंने आपको बता दिया। सिकंदर रजा मस्ट पिक है, दोनों मैच में बैटिंग से अच्छा परफॉर्मेंस किया, यहाँ पे बॉलिंग से इन्होंने 3 विकेट लिया था। रोवन पॉवेल की बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना।
इनको भी नहीं लेना, यहाँ के लोकल प्लेयर है। जैसन होल्डर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चार ओवर कंफर्म बॉलिंग कराते हैं, इनका ओवर काटा जा रहा है, इंपॉर्टेंट नहीं है। चमीरा इंपॉर्टेंट है, दो मैच में छः विकेट ले चुके हैं। अकीफ राजा यहाँ के लोकल प्लेयर हैं, तो सेकंड बॉलिंग में इनको ट्राई कर सकते हो, because वहाँ पे जो टीम पहले बैटिंग करेगी उसके विन करने के ज़्यादा चांसेज हैं। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, उनके रिकॉर्ड आपके सामने हैं। अब बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की। चूँकि शारजाह के पिच है, बाउंड्री स्मॉल रहती है, बड़े बड़े प्लेयर इसमें खेल रहे हैं, तो आपको अच्छा रन यहाँ पे बनते हुए दिखेगा। टॉप ऑर्डर के सभी बैट्समैन मैंने लिए हुए हैं, यहाँ पे रन बहुत बनने वाला है। सैम बिलिंग्स, गुरबाज और कॉक्स तीनों को मैंने लिया है। जे स्मिथ को मैं नहीं ले पाया, आप इनको ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में, ओपनिंग करने आते हैं। David Warner, James Vince, Chris Lynn और जे फ्रेसर, मैंने चारों बैट्समैन लिए हैं। आप बॉलर लेना चाहो अपनी टीम में बॉलर भी ले सकते हो, लेकिन सेकंड इनिंग के बॉलर आपको लेना है। सिकंदर रजा और जैसन होल्डर, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। जेमी ओवरटन अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। क्रिस जॉर्डन, चम, चमीरा, ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पे अच्छे बॉलर में डोमिनिक ड्रैक्स हैं, मुजीब हैं, ग्लीसन अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट है। मुजरा बानी भी अच्छा कर सकते हैं सेकंड इनिंग में। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं तो सिकंदर रजा कैप्टन की चॉइस है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे। वाइस कैप्टन के तौर पे आप बना सकते हो सैम बिलिंग्स को, बहुत अच्छी फॉर्म में है। इसके अलावा अगर आपको बॉलर को बनाना है तो होल्डर को बना सकते हो, बैटिंग आने पे भी अच्छा कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे James Vince head to head में आपने रिकॉर्ड देखा, दोनों मैच में हाफ सेंचुरी थी और अच्छी फॉर्म में अच्छा कर सकते हैं, इनको बना सकते हो। गुरबाज विकेट कीपिंग से ही पॉइंट देंगे तो इनको भी बना सकते हो। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा। आपका होस्ट इंदो संकुर signing out, bye bye.